स्वागत है आप सभी लोगों का एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel TECH SEEK PRO में। जैसा कि हम डिस्कस कर रहे हैं चैप्टर स्पीड और वेलोसिटी को, अगर आपने पिछले वीडियोस को नहीं देखा तो आई बटन में डिस्क्रिप्शन में लिंक दी गई है, आप जाकर पिछले वीडियोस को देख सकते हैं। तो हमने पिछले वीडियोस में डिस्कस किया था बेसिकली लीनियर मोशन के बारे में कि जब कोई वस्तु क्या करती है, एक सीधी रेखा में गति करती है एक बिंदु से दूसरे बिंदु के बीच, तो वह कुछ डिस्टेंस ट्रेवल करती है, उसमें कुछ डिस्प्लेसमेंट होता है और उस डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट के रेशियो में कुछ टाइम भी लगता है। तो स्पीड और वेलोसिटी एक्सीलरेशन के बारे में हमने पिछले वीडियोस में डिस्कस कर लिया था। इसमें हम देखने वाले हैं बेसिकली CIRCULAR MOTION के बारे में, जिसे हिंदी में कहते हैं वृत्तीय गति। तो वृत्तीय गति क्या होती है? जब भी कोई वस्तु, कोई ऑब्जेक्ट किसी एक पॉइंट के चारों ओर क्या करती है, किसी एक फिक्स्ड पॉइंट के चारों ओर एक सर्किल के रूप में गति करती है, तो इसे ही क्या कहते हैं, वृत्तीय गति कहते हैं। तो परिभाषा क्या होगी कि जब कोई वस्तु क्या करती है, एक बिंदु के चारों ओर गति करती है, तो इसी को क्या कहते हैं, वृत्तीय गति, या फिर कहीं-कहीं इसी को ANGULAR MOTION के नाम से भी जाना जाता है। तो चाहे ANGULAR MOTION हो या फिर CIRCULAR MOTION हो, दोनों एक ही होता है। इसमें होता है क्या है, एक फिक्स्ड पॉइंट होता है जो कि उस सर्किल के सेंटर में होता है और कोई भी ऑब्जेक्ट होती है तो इस सर्किल के चारों तरफ क्या करती है, गति करती है। जैसे कि आपने घास के मैदान में देखा होगा, जो गाय होती है वो एक किसी खूंटे के द्वारा सर्किल में एक ऐसे सेंटर में बंधी होती है। तो कितने स्थान को जा कर के चर सकती, कितने स्थान में कवर करती है ग्राउंड को, जितनी लंबी उसकी रस्सी होती है, मतलब जो ये गाय है हमारी, ये इसकी रस्सी है और यहाँ ये बंधी हुई है, तो क्या करती है, जितनी लंबी उसकी रस्सी होती है उसी लंबे, उसी लंबाई वाले रस्सी के सर्किल में क्या करती है, यहाँ तक के घास को ये चर सकती, इतने के रेडियस को कवर करती है। तो ऐसे एग्जाम्पल, ऐसे आपको न्यूमेरिकल एग्जाम में दिए जाते हैं कि मान लीजिए सात मीटर की रस्सी है, उसे गाय बंधी है, तो कितने घास के मैदान को कवर करेगी, कितने घास को चर सकती है, तो आप इस कंसेप्ट से यहाँ को निकाल सकते हैं। ठीक है, तो बेसिकली आपने देखा होगा जो घड़ी की सुइयाँ होती हैं वो क्या करती हैं, दिन भर चलती रहती हैं, रात भर चलती रहती हैं, बस उनका कोई स्थान परिवर्तन नहीं होता है। तो किस प्रकार की मोशन करती हैं, वो एक CIRCULAR MOTION करती हैं। तो CIRCULAR MOTION में जैसा कि हमने पहले ही डिस्कस किया था, जब हम लीनियर मोशन करते हैं तो वहाँ को डिस्टेंस ट्रेवल करते हैं, एक लेंथ होती है, पाथ की लंबाई होती है, वो तय की जाती है। और जब हम CIRCULAR MOTION करते हैं तो यहाँ क्या होता है, हम एंगल ट्रेवल करते हैं, हम कोण को कुछ ना कुछ कोण में परिवर्तन होता है, हम एंगल ट्रेवल करते हैं। मान लीजिए कोई ऑब्जेक्ट है, यह सेंटर जो है पॉइंट वो है, रेडियस इसका सर्किल का आर है, तो आर सर्किल के रेडियस में बिंदु P से लेकर के बिंदु Q पर पहुंच जाती है, ठीक, मतलब P से लेकर के Q तक की यात्रा ये करती है, ठीक। तो इस दौरान इसके द्वारा जो डिस्प्लेसमेंट होगा, जिसे हम कहेंगे ANGULAR DISPLACEMENT, KONIYA VISTHAPAN कितना होगा हमें निकालना है, ठीक है। तो कोणीय विस्थापन की परिभाषा क्या होती है कि डिस्टेंस ट्रेवल बाय, या कह सकते हैं path travel by the, sorry angle travel by the line joining to the object to the centre of the circle. तब जो ये लाइन है इस ऑब्जेक्ट P को सेंटर के साथ जो कनेक्ट कर रही, इसके द्वारा कितना एंगल ट्रेवल किया जाता है वही उसका क्या कहलाता है, विस्थापन कहलाता है। तो हम देख रहे हैं कि पहले पॉइंट P पर था, अब कहाँ पहुँच गया, पॉइंट Q पहुँच, Q पर पहुँच गया। तो ये भी क्या है, ये भी सेंटर की रेडियस ही है। तो इस दौरान इसने कितना विस्थापन तय किया, मान लीजिए थीटा डिस्प्लेसमेंट होता है, थीटा एंगल ये क्या करता है, ट्रेवल करता है। तो जनरली पूछा जाए इसका विस्थापन क्या होता है तो लोग बताएंगे पी क्यू इसका विस्थापन है, बल्कि पी क्यू इसका विस्थापन ना हो कि इसका विस्थापन क्या है, थीटा इसका विस्थापन होता है। थीटा कैसे निकालते हैं, तो हमें पता है कोण बराबर क्या होता है, चाप बटा त्रिज्या। एंगल इक्वल टू क्या होता है, आर्क बाई रेडियस। तो यहाँ पर आर्क क्या है, तो आर्क है ये P से Q की जो बीच की ये दूरी है, इसी को पी क्यू को हम क्या कहते हैं, आर्क कहते हैं। और रेडियस क्या है, तो जो सेंटर को उस ऑब्जेक्ट से मिला रही है ये इसकी क्या है, ये रेडियस है। तो अगर हमें ANGULAR DISPLACEMENT निकालना हो, जिसको हम किससे प्रदर्शित करते हैं, थीटा से प्रदर्शित करते हैं, तो ANGULAR DISPLACEMENT क्या हो जाएगा, आर्क अपान रेडियस, ठीक है। तो आर्क को किससे डिनोट किया गया है, तो आर्क हो जाएगा पी क्यू और रेडियस हो जाएगा आर। तो थीटा बराबर क्या आ जाएगा, ANGULAR DISPLACEMENT कोणीय विस्थापन, थीटा बराबर हो जाएगा पी क्यू बटा आर। इसके यूनिट की बात की जाए कि इसका यूनिट क्या होता है, तो कोण की यूनिट क्या होती है, रेडियन होती है। तो इसलिए जो इसकी यूनिट होगी, जो मात्रक होगा ANGULAR DISPLACEMENT का, वो क्या हो जाएगा, यूनिट इसका रेडियन हो जाएगा, ठीक। तो ये आपको क्लियर होना चाहिए कि ANGULAR DISPLACEMENT की यूनिट मीटर नहीं होती है, इसकी यूनिट क्या होती है, रेडियन होती है। निकालते कैसे हैं, चाप बटा त्रिज्या के द्वारा। अब इसके बाद देखते हैं ANGULAR VELOCITY की KONIYA VEG क्या होता है। तो KONIYA VEG क्या है कि सम एक सेकंड में जो भी ANGULAR DISPLACEMENT में जो परिवर्तन होता है, जो भी जो ANGULAR DISPLACEMENT है, कोणीय विस्थापन है, एक सेकंड में उसमें कितना परिवर्तन होता है, वही क्या कहलाता है, ANGULAR VELOCITY कहलाती है। और ANGULAR VELOCITY को डिनोट किया जाता है ओमेगा के द्वारा। ध्यान देंगे ये डब्लू नहीं है, ओमेगा है। तो ANGULAR VELOCITY बराबर क्या हो जाएगा, ANGULAR VELOCITY बराबर ANGULAR DISPLACEMENT अपान टाइम, कि उसके दौरान कितना टाइम लगा। अब हम ANGULAR VELOCITY को डिनोट करते हैं ओमेगा के द्वारा।
ANGULAR DISPLACEMENT को डिनोट करते हैं थीटा के द्वारा और टाइम को टी के द्वारा। तो omega equal to theta upon T, angular displacement upon time, मतलब एक सेकेंड में उसके KONIYA VISTHAPAN में कितना परिवर्तन हुआ वही उसका क्या कहलाता है, KONIYA VEG कहलाता है। तो KONIYA VEG ओमेगा बराबर theta upon T, angular displacement upon time. इसके यूनिट की बात की जाए कि इसका यूनिट क्या होगा, तो थीटा की हमें यूनिट पता है रेडियन होती है, ANGULAR DISPLACEMENT की यूनिट रेडियन हो गई, और टाइम की यूनिट क्या होती है, सेकंड होती है। तो इसलिए ANGULAR VELOCITY की यूनिट क्या हो जाएगी, रेडियन पर सेकंड हो जाएगी। और लीनियर वेलोसिटी की यूनिट क्या होती है, मीटर पर सेकंड होती है। ANGULAR VELOCITY की यूनिट रेडियन पर सेकंड हो जाएगी। नेक्स्ट देखते हैं ANGULAR ACCELERATION कि KONIYA TWARN क्या होता है। तो समय के साथ साथ जो ANGULAR VELOCITY में परिवर्तन होता है, rate of change of angular velocity is known as angular acceleration. Angular, angular acceleration को किसके द्वारा प्रदर्शित करते हैं, तो इसे प्रदर्शित किया जाता है अल्फा के द्वारा। ठीक, किसके द्वारा, अल्फा के द्वारा। तो ANGULAR ACCELERATION निकालना है तो क्या होगा कि change in angular velocity upon time. तो ANGULAR VELOCITY को डिनोट करते हैं ओमेगा से, सॉरी पहले इसको लिख लेते हैं कि ANGULAR ACCELERATION को अल्फा से, alpha equal to angular velocity की KONIYA VEG में कितना परिवर्तन हुआ, तो हो जाएगा omega final minus omega initial, कि फाइनल हमारी वेलोसिटी कितनी है ANGULAR VELOCITY और इनिशियल वेलोसिटी कितनी है, बटा टाइम टेकन, इस दौरान टाइम में कितना परिवर्तन हुआ। यदि इसी को केवल लिख लेते हैं d omega upon d t, मतलब किसी एक सूक्ष्म समय के लिए आ जाए, किसी एक पर्टिकुलर टाइम के लिए, तो उसे हम d omega by d t लिखते हैं। तो अल्फा बराबर ओमेगा अपान डी टी हो जाएगा। ठीक, इसकी यूनिट क्या हो जाएगी, इसके यूनिट की बात की जाए, मात्रक की बात की जाए तो हमें पता है कि ओमेगा की यूनिट क्या होती है, रेडियन पर सेकेंड होती है, और नीचे एक और टाइम दिया गया है तो इसकी यूनिट हो जाएगी रेडियन पर सेकेंड स्क्वायर। क्या हो जाएगी, रेडियन पर सेकेंड स्क्वायर। अगर हम बात कर रहे हैं लीनियर एंगुलरेशन की तो वहाँ पर यूनिट क्या हो जाती है, मीटर पर सेकेंड स्क्वायर हो जाती है। तो क्लियर होगा आपको ANGULAR DISPLACEMENT क्या होता है, थीटा होता है, जितना भी एंगल ट्रेवल किया द्वा-, किया जाता है उस ऑब्जेक्ट के द्वारा वही उसका KONIYA VISTHAPAN होता है। निकालते कैसे हैं, चाप बटा त्रिज्या के द्वारा, यूनिट रेडियन होती है। ANGULAR VELOCITY क्या होती है, डिस्प्लेसमेंट में जितना परिवर्तन होता है समय के साथ साथ वही ANGULAR VELOCITY होती है। इसको कैसे निकालते हैं, तो ANGULAR DISPLACEMENT upon time, unit क्या हो जाएगी, रेडियन पर सेकेंड हो जाएगी। ANGULAR ACCELERATION कोणीय त्वरण, या फिर इसी को अवकेंद्रीय त्वरण के नाम से भी जानते हैं, सेंट्रीप्यूटल एक्सीलरेशन के नाम से भी इसी को जाना जाता है। ये कैसे निकालेंगे, तो change in angular velocity with respect to time means rate of change of angular velocity that is known as angular acceleration. प्रदर्शित कैसे करते हैं, अल्फा के द्वारा। Alpha equal to omega final minus omega initial with respect to time change means D W upon D T. Unit क्या हो जाएगी, रेडियन पर सेकेंड स्क्वायर हो जाएगी। अब इसे एक जो मेन कंसेप्ट पूछा जाता है वो रिलेशन पूछा जाता है कि जो लीनियर वेलोसिटी होती है, सीधी रेखा में गति बी होती है और कोणीय गति कैसी होती है, ओमेगा होती है। तो इन दोनों के बीच क्या रिलेशनशिप होता है, क्या आपस में संबंध होता है, वो हमें देखना है कि लीनियर वेलोसिटी और ANGULAR VELOCITY के बीच आपस में क्या रिलेशनशिप होते हैं। तो ये रिलेशन होता है बी बराबर आर ओमेगा, ये आपको नोट डाउन कर लेना है। बी बराबर आर ओमेगा, यहाँ पर बी क्या है, लीनियर वेलोसिटी है, आर क्या है, तो रेडियस है उस सर्किल की जिस सर्कुलर पथ में ऑब्जेक्ट मोशन कर रही होती है, और ओमेगा क्या है, ANGULAR VELOCITY ओमेगा है। तो B equal to R omega. इस रिलेशन, अगर आपको ये रिलेशन पता है तो ANGULAR VELOCITY या फिर आप लीनियर वेलोसिटी को निकाल सकते हैं। पिछली बार जेई के एग्जाम में पूछा गया था ANGULAR ACCELERATION और फिर ANGULAR VELOCITY के बीच में रिलेशनशिप, तो वो होता है alpha equal to B square बटा आर। ठीक, ये भी आप ध्यान में रखेंगे, alpha equal to B square बटा इस साल के जेई के एग्जाम में पूछा गया था, जहां पर अल्फा क्या है, ANGULAR ACCELERATION है, बी क्या है, आपकी लीनियर वेलोसिटी है, आर क्या है, रेडियस ऑफ सर्किल जिसमें वो परिक्रमण करती है। तो ये था CIRCULAR MOTION के बारे में। अब इसमें कुछ एक और कॉन्सेप्ट डिस्कस कर लेते हैं इसी से जो रिलेटेड है, होता है RELATIVE MOTION के बारे में कि AAPEKSHIK GATI क्या होती है, उससे भी कई बार एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो वो भी हम डिस्कस कर लेते हैं। और अगर आपने पिछले videos को नहीं देखा है तो अभी तक आई बटन में लिंक दिया गया है, वहाँ से जाकर आप पिछले वीडियो को देख सकते हैं। तो नेक्स्ट हम क्या डिस्कस करने वाले हैं, RELATIVE MOTION के बारे में। हिंदी में कहते हैं AAPEKSHIK GATI। इसको समझते हैं कि AAPEKSHIK GATI क्या होती है, RELATIVE MOTION क्या होता है। मान लीजिए आप किसी ट्रेन में बैठे यात्रा कर रहे हैं और आपके हाथ में एक गेंद है, गेंद को आप ऊपर की तरफ उछालते हैं अपवर्ड डायरेक्शन में, तो पूछा जाता है कि वो गेंद आपके हाथ में गिरेगी कि आपके आगे गिरेगी कि आपके पीछे गिरेगी, कहाँ गिरेगी। तो यही जो मोशन होती है इसी को कहते हैं हम RELATIVE MOTION. तो इसमें चार कंडीशन होती हैं, पहले इस हम कंडीशन को देख लेते हैं, फिर इस क्वेश्चन को हम समझते हैं। ठीक, तो कंडीशन कौन-कौन सी होती है। पहली कंडीशन होती है स्टेबल। ठीक, स्टेबल का मतलब क्या है, रेस्ट। यदि कोई वस्तु रुकी हुई है, उसकी स्थिति में परिवर्तन नहीं हो रहा है, तो उसे कहते हैं हम स्टेबल या रेस्ट। मीन्स समय बीतता जा रहा है लेकिन उसकी स्थिति में कोई परिवर्तन नहीं हो रहा है, तो होती है रेस्ट।
दूसरा होता है यूनिफॉर्म वेलोसिटी, यूनिफॉर्म वेलोसिटी जिसे कहते हैं एक समान वेग। इसका मतलब क्या होता है, ठीक, मतलब एक समान वेग, आप 10 मीटर पर सेकंड की वेग से गति कर रहे हैं तो शुरू से लेकर अंत तक जो आपकी गति है, समय बीतता जाता है लेकिन गति वही रहती है। 10 मीटर पर सेकंड के ही वेग से आप शुरू से लेकर अंत तक यात्रा करते हैं तो इसे कहते हैं यूनिफॉर्म मोशन, मतलब आपकी स्पीड जो है पूरी यात्रा के दौरान परिवर्तित नहीं होती है। थर्ड जो आता है इसमें वो आता है यूनिफॉर्म एक्सीलरेशन, ठीक, एक समान त्वरण के बारे में। एक समान त्वरण क्या है, अभी आपकी गति पहले 10 मीटर पर सेकंड थी, इसके दो सेकंड बाद क्या हो गई, 20 मीटर पर सेकंड हो गई, फिर अगले दो सेकंड के बाद क्या हो गई, 30 मीटर पर सेकंड हो गई, फिर अगले दो सेकंड के बाद क्या हो गई, 40 मीटर पर सेकंड हो गई। तो मीन्स समय के साथ साथ आपकी स्पीड में क्या हो रहा है, एक समान रूप से परिवर्तन हो रहा है, तो इसी को कहते हैं हम यूनिफॉर्म एक्सीलरेशन। तीसरा क्या होता है, जो चौथा होता है वो होता है यूनिफॉर्म रिटार्डेशन। हमने रिटार्डेशन को पढ़ा था। रिटार्डेशन क्या होता है, जब भी किसी वस्तु के वेग में समय के साथ साथ परिवर्तन होता है तो उसे हम रिटार्डेशन कहते हैं, ठीक। इसमें मान लीजिए पहले आपकी स्पीड 50 मीटर पर सेकंड थी। बेसिकली होता क्या है, जब हम ब्रेक वगैरह अप्लाई कर रहे होते हैं तो उस समय स्पीड घटती जाती है, उसी को रिटार्डेशन कहते हैं। पहले 50 मीटर पर सेकंड था, दो सेकंड के बाद ये 40 आ गया, फिर अगले दो सेकंड के बाद ये 30 हो गया, फिर अगले दो सेकंड के बाद ये क्या हो गया, 20 हो गया। तो इस प्रकार से जो स्पीड में कमी होती है रेगुलरली उसे कहते हैं हम यूनिफॉर्म रिटार्डेशन। यहाँ पर एक और कंसेप्ट आता है, मान लीजिए अभी 50 है, 50 के बाद 40 हो गया, 40 के बाद 20 हो गया, 20 के बाद 5 हो गया, 5 के बाद 1 हो गया। तो यहाँ पर जो परिवर्तन हो रहा है इसे क्या हम कहते हैं, तो इसे कहते हैं non uniform retardation. Non uniform retardation को एक और नाम से जाना जाता है जिसे कहते हैं जर्क, हिंदी में इसे कहते हैं झटका। जब भी गाड़ी क्या करती है, झटका देकर जर्क लेकर चलती है, तो वहाँ पर जो परिवर्तन होता है वो इस प्रकार का होता है जिसे हम कहते हैं नॉन यूनिफॉर्म एक्सीलरेशन। तो हम कंसेप्ट को समझते हैं किसको, बॉल और ट्रेन को। जब हमने क्या किया, बॉल को ऊपर उछाला, अगर ट्रेन की स्थिति क्या है, रुकी हुई है, ट्रेन कैसी है, रुकी है, विराम अवस्था में है, नहीं चल रही है, तो गेंद को हम ऊपर उछालेंगे तो गेंद आकर कहाँ, हमारे हाथ में ही गिरेगी। तो पहली स्थिति में अगर ट्रेन एट रेस्ट में है, स्टेबल में है, तो गेंद कहाँ आएगी, हैंड में आकर गिरेगी, आपके हाथ में ही वापस आकर गिरेगी। दूसरी कंडीशन क्या है, यूनिफॉर्म वेलोसिटी के साथ, मतलब एक समान वेग से वो क्या कर रही है, गति कर रही है। मान लीजिए ट्रेन की स्पीड अभी है हंड्रेड किलोमीटर पर आवर, ठीक। और रेगुलर इसी वेग से चल रही, हंड्रेड किलोमीटर पर आवर के वेग से ही गति कर रही है। तो जब हम गेंद को उछालेंगे तो गेंद भी क्या कर रही है, उसी वेग से वो भी आगे बढ़ती जाती है, तो गेंद हमारे हाथ में ही आकर गिरेगी। तो यूनिफॉर्म वेलोसिटी के भी कंडीशन में क्या होता है, गेंद आकर हैंड में ही गिरती है, कहीं और नहीं जाती, क्योंकि क्योंकि जिस वेग से हम चल रहे होते हैं उसी वेग से हमारी गेंद भी चल रही होती है। हमने मान लीजिए उसे टेन हंड्रेड किलोमीटर पर आवर पे जब ट्रेन थी हमने उसे उछाला, तो गेंद को स्पीड क्या मिली, हंड्रेड किलोमीटर पर पर आवर, और हमारी स्पीड भी क्या है अभी हंड्रेड किलोमीटर पर आवर ही है, तो दोनों की मोशन सेम है, तो इसलिए गेंद आकर हमारे हाथ में ही गिरेगी। नेक्स्ट जो कंसेप्ट है यूनिफॉर्म एक्सीलरेशन, इसका मतलब क्या है, अभी हमने समझा था पहले हंड्रेड किलोमीटर पर आवर है, इस स्पीड पे हमने क्या किया, गेंद को ऊपर की तरफ उछाल दिया, तो गेंद को स्पीड कौन सी मिली, हंड्रेड किलोमीटर पर आवर की स्पीड मिल गई। लेकिन अगले ही सेकंड क्या हुआ, ट्रेन की स्पीड बढ़कर 120 किलोमीटर पर आवर हो गई। तो गेंद को स्पीड क्या मिली है, 100 किलोमीटर पर आवर मिली है, और अब ट्रेन की स्पीड क्या हो गई, 120 किलोमीटर पर आवर हो गई। क्योंकि क्योंकि जो एक्सीलरेशन है वो कैसा है, यूनिफॉर्म है, उसकी स्पीड क्या है, समय के साथ साथ एक समान रूप से परिवर्तित होती जाती है। तो इस स्थिति में क्या होगा, तो इस स्थिति में क्या होंगे, हम आगे निकल गए होंगे और गेंद हमारी पीछे रह जाएगी, तो हमारे पीछे आकर गेंद गिरेगी, हमारे बिहाइंड रह जाएगी, पीछे हो जाएगी, ठीक है, हमारे पीछे गेंद आकर के गिरेगी, ठीक। नेक्स्ट जो कंसेप्ट होता है वो क्या है, नेक्स्ट है यूनिफॉर्म रिटार्डेशन। यूनिफॉर्म रिटार्डेशन, अभी आपने 100 किलोमीटर पर आवर पे क्या किया, गेंद को ऊपर भेज दिया, तो इसे 100 की स्पीड मिल गई। लेकिन अब रिटार्डेशन में क्या हो रहा है, गेंद की स्पीड, सॉरी ट्रेन की स्पीड लगातार घटती जा रही है। अगले क्षण उसका वेग कितना हो गया, 90 किलोमीटर पर आवर हो गया। अब गेंद को स्पीड कैसे मिली, 100 किलोमीटर पर आवर मिली, वो उस वेग से आगे बढ़ेगी, लेकिन आपकी स्पीड क्या हो गई, ट्रेन की स्पीड क्या हो गई, 90 किलोमीटर पर आवर हो गई। तो ट्रेन थोड़ा स्लो हो गई, तो गेंद कहाँ गिरेगी जाकर, तो गेंद हमारे अहेड गिरेगी, आगे गिरेगी, ठीक। गेंद कहाँ गिरेगी जाकर के, आगे गिरेगी, हमारे हाथ के कुछ आगे गिरेगी। तो इस प्रकार के क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं RELATIVE MOTION से। बेसिकली यही क्वेश्चन या ऑब्जेक्टिव टाइप के पूछे जाते हैं कि ट्रेन में बैठे हैं, गेंद को ऊपर उछालते हैं, तो अगर ट्रेन स्टेबल है तो गेंद हाथ में आएगी, यूनिफॉर्म वेलोसिटी से जा रही तो भी हाथ में आएगी, लेकिन यदि वो यूनिफॉर्म एक्सीलरेशन से जा रही है तो गेंद हमारे कहाँ पीछे गिरेगी हाथ के, और यदि यूनिफॉर्म रिटार्डेशन से जा रही तो गेंद कहाँ गिरेगी, आगे गिरेगी, अहेड गिरेगी।
तो आशा करते हैं कंसेप्ट आपको समझ में आया होगा। तो अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट करें तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और अपने फ्रेंड्स के बीच ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। और वीडियो आपको पसंद आता है तो लाइक करना ना भूलें। अपने सजेशन को आप कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। और ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चन प्रैक्टिस के लिए, इस क्लास की पीडीएफ के लिए डिस्क्रिप्शन से टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन करिए। तो मिलते हैं नए वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए have a good day, best of luck, bye bye सभी को।